So welcome back to asgroup. मेरा नाम है आमिर और हाजिर हूँ accounting सीरीज की नई क्लास, नया वीडियो लेकर। Accounting की अपनी आज की इस क्लास में हम जानने वाले हैं Tally Prime में depreciation की एंट्रीज को कैसे पास करेंगे। अगर हम depreciation की बात करें तो इसकी हिंदी होती है घटान दर। अब घटान दर एग्जैक्टली कैसे काम करती है पहले वो समझिए। किसी भी फिक्स एसेट्स को हम जितना ज्यादा यूज करते हैं उसकी वैल्यू उतनी ही घटती है। इस वैल्यू की घटान दर को ही हम depreciation कहते हैं। हम जितना ज्यादा फिक्स एसेट्स इस्तेमाल करेंगे उसकी वैल्यू उतनी ही घटती जाएगी। ये हमारे लिए एक्सपेंस होते हैं। मैं थोड़ा समझाता हूँ, बाकी हम बाद में बात करेंगे। यहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। जैसे मान लीजिए आपने मार्केट से एक फर्नीचर परचेज किया है, उसका प्राइस पाँच सौ रुपये है और आपने उसको यूज करना स्टार्ट कर दिया। तो अब सीधी सीधी बात है, जो आपने फर्नीचर पाँच सौ रुपये का खरीदा था आप उसको इस्तेमाल करते हैं तो आप उसे पाँच सौ रुपये का बेच नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि सेकेंड हैंड पे आइटम पे आने के बाद वो ऑटोमेटिक उसकी सौ दो सौ रुपये वैल्यू कम हो जाएगी। अगर आपने उसको दस दिन यूज किया तो ये मान के चलिए जो आपने पाँच सौ रुपये का खरीदा था उसे आप साढ़े चार सौ रुपये का बेचेंगे। लेकिन अगर आपने उसको तीन महीने यूज कर लिया तो फिर क्या होगा, ऑटोमेटिकली जो फर्नीचर आपने पाँच सौ रुपये का खरीदा था वो आपका ढाई सौ का ही बिक पाएगा। तो यहाँ पे आप देखते क्या है कि जो जैसे आप फिक्स एसेट्स को जितना ज्यादा यूज करते जाते हैं उसकी वैल्यू उतनी ही घटती जाती है। एग्जाम्पल पे एक फैन ले लीजिए आप, पंखा। आपने मार्केट से पंखा खरीदा पंद्रह सौ रुपए का, ठीक है। इसके बाद आपने उसको प्लान किया और उसको यूज करना स्टार्ट किया। आपने दो महीने तक उसको यूज किया, अभी वो अंडर वारंटी है। तो जब आप उसको सेल करना चाहेंगे, अगर मान लीजिए वैसे हमें पता है वो गुड्स नहीं है तो हम उसको सेल नहीं करते, लेकिन कई बार ऐसा हमारे पास आइटम पड़ा होता है जिसे हम सेल करना चाहते हैं, हम उसका व्यापार नहीं करते बट हमें उसको सेल करना है। तो ऐसे में क्या होगा, क्या आपको लगता है कि जिस रेट में आपने परचेज किया था आप उस रेट में उसको बेच पाएंगे? बहुत हद तक ऐसा पॉसिबल नहीं है। कुछ चीजों को छोड़ दीजिए। तो यहाँ पे क्या होगा, जो पंद्रह सौ रुपए का आपने फैन खरीदा था, अब अगर आप छह महीने यूज करके बेचेंगे तो वो आपका मान लीजिए आठ या नौ सौ रुपए का ही जाएगा। तो ये जो वैल्यू कम हुई है इसी को हम बोलते हैं depreciation, ठीक है। अगर हमें Tally Prime में depreciation की एंट्रीज को पास करना है तो कैसे पास करेंगे? हाँ, वो एक बात और है कि depreciation लैंड पे नहीं लगता। आपको पता है लैंड आपने खरीदी थी, आप कितना भी उसको यूज करिए उसकी वैल्यू कभी नहीं घटेगी। लैंड की वैल्यू हमेशा बढ़ती रहती है। तो इसीलिए लैंड को depreciation के दायरे से बाहर रखा गया है। यानी आप ये कह सकते हैं कि लैंड पे depreciation नहीं लगता है। चलिए अब हम बात करते हैं, जैसे यहाँ पे एक एंट्री बताई गई है, firm got depreciation of five thousand rupees in machine. मतलब क्या हुआ, फर्म ने कुछ दिन पहले मशीन खरीदी होगी, अब मुझे रेट नहीं पता है, वो इतना बोला जा रहा है कि आज मैं नोट कर रहा हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि उस मशीन की कीमत पांच हजार रुपए घट गई है क्योंकि मैंने उसको यूज किया है।
तो मशीन क्या था आपका? एसेट्स था, सही है। और एसेट्स को जब आप घटाएंगे, चूंकि मेरे केस में तो घट रहा है ना, मैंने कहा मशीन की कीमत पांच हजार रुपए घट गई है, तो आपको क्या करना है, आपको मशीन को माइनस करना है जितना भी पहले रहा होगा। और जब हम पढ़ते हैं इतना, तो मैंने आपको स्टार्टिंग से बताया हुआ है, एसेट्स को घटाना मतलब माइनस करना मतलब टू करना, ठीक है। तो यहां पर देखिए क्या किया मैंने, मैंने मशीन को यहाँ पे सॉरी बाय मिस्टेक पचास हजार रुपए का कंफ्यूजन हो रहा है, क्योंकि Depreciation में पांच हजार रुपए लिखा हुआ है, दोनों में से एक ही चीज सही हो सकती है, तो मैं यहाँ पे एक जीरो बढ़ा देता हूँ। तो कुल मिला के आप ये कह दीजिए कि अब मशीन पे Depreciation हुआ है कितने का, पचास हजार रुपए का। तो मैंने पचास हजार रुपए की मशीन घटाई है, जो भी उसका एक्चुअल प्राइस रहा होगा उसी में से घटेगा। अब ऐसा नहीं कि पचास हजार रुपए की ही वो मशीन बचेगी। मान लीजिए आपकी मशीन दस लाख रुपए की थी, तो आप जब माइनस यहाँ पे पाँच पचास हजार रुपए डालेंगे मशीन, तो वो साढ़े नौ लाख की बचेगी। क्योंकि जो पहले से थी वो प्लस में थी, अब आपने माइनस में मशीन डाल दिया पचास हजार रुपए, तो ऑटोमेटिक वो पहले वाले अमाउंट से डिडक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया, मशीन नाम का आपने एसेट्स घटा लिया है, कितना, पचास हजार रुपए, और Depreciation नाम का एक्सपेंस आपने बढ़ा लिया है। एक्सपेंसेस को मैंने डिटेल में समझाया है, एक्सपेंस में क्या है आपके डायरेक्ट एक्सपेंसेस, क्या है आपके इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, सारे के सारे मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया हुआ है। अगर आपने उस वीडियो को अब तक देखा नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, या फिर आप ऊपर आए बटन पर क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पे दो चीजें हुई हैं, एक तो आपने अपना एसेट्स घटाया है, दूसरा आपने एक्सपेंस बढ़ाया है। इस बार एक्सपेंस का नाम Depreciation है। तो रूल के हिसाब से चाहे आपके एसेट्स बढ़े बाय में जाते हैं, और चाहे आपके एक्सपेंस बढ़े तो बाय में जाते हैं। एसेट्स घटते हैं तो टू में जाते हैं। तो आपके केस में पहला एसेट्स घटा है तो टू में मशीन आ जाएगा आपका पचास हजार, नीचे वाला एक्सपेंस बढ़ा है तो बाय में आ जाएगा Depreciation अकाउंट पचास हजार रुपए। इस बार क्या हुआ है, फर्म ने व्हीकल जो पांच लाख रुपए का था उसमें पांच हजार रुपए का Depreciation हो गया है, ठीक है। तो सीधे सीधे मान लीजिए व्हीकल में फिर से एक जीरो की कमी है आई गेस, नहीं नहीं ठीक है ठीक है, सील करना है फर्म को, ठीक है। यहाँ पे आधा अधूरा लिखा हुआ है, आई नीड टू, इसको मुझे करेक्ट करना पड़ेगा। फर्म सोल्ड है यहाँ पे, इसका मतलब इस एंट्री के हिसाब से, ठीक है। आ, देखिए क्या है, फर्म ने इस बार पांच लाख का जो पहले खरीदा होगा व्हीकल, उस पर पांच हजार रुपए Depreciation काट के बेच रहा है, ठीक है। तो खरीदा कितने का था, पांच लाख रुपए का, तो व्हीकल तो पूरा पांच लाख रुपए माइनस हो जाएगा उसका, लेकिन उसमें से पांच हजार रुपए Depreciation वो खुद काटेगा। तो एक्सपेंसेस में पांच हजार रुपए Depreciation क्या किया उसने, बढ़ाया एक्सपेंस पांच हजार रुपए। जब इतना बढ़ा दिया, इसका मतलब क्या हुआ कि व्हीकल भले ही उसका पचास हजार पांच लाख रुपए का जाएगा, लेकिन Depreciation वाला पैसा काट देगा जो भी खरीदेगा, और उसके बाद आपको चार लाख पंचानवे हजार रुपए मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये एसेट्स है, ऊपर वाला एसेट्स है और नीचे बीच वाला एक्सपेंस है आपका। एसेट्स का बढ़ना बाई, एक्सपेंसेस का बढ़ना बाई, और एसेट्स का बढ़ना टू। तो to vehicle account five lakhs, by depreciation account five thousand and by cash account four lakh ninety five thousand.
अगली बार क्या हुआ, फर्म को फिर से Depreciation हुआ है कंप्यूटर पे नौ हजार रुपए का, मतलब जो भी कंप्यूटर का प्राइस रहा होगा अब उसकी प्राइस में नौ हजार रुपए घट गए हैं। तो सीधे सीधे है माइनस कंप्यूटर जाएगा नौ हजार रुपए और प्लस जाएगा आपका Depreciation नौ हजार रुपए, ठीक है। और नियम के हिसाब से हम क्या करेंगे, माइनस हटाएंगे, टू लगाएंगे, तो to computer account nine thousand and by depreciation account nine thousand. तो यहां पर आपने इस तरीके से देखा कि Depreciation के एंट्रीज को कैसे बनाया जाता है। अब बात करते हैं अगर हमें Tally Prime में एंट्रीज को पास करना है तो पास कैसे की जाती है। तो खोल लिया मैंने अपना Tally Prime। अब हम सबसे पहली एंट्री को देखेंगे, मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहली एंट्री ये रही आपकी। इसमें क्या हुआ था, फर्म में सीधे सीधे Depreciation हुआ था, कितने का, पचास हजार रुपए का। ना तो सेल हुआ है, ना तो परचेज हुआ है, ना ही पेमेंट आया है, ना ही पेमेंट गया है। जनरल वाउचर में एंट्री जाएगी। तो हम यहां से क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपने Tally Prime software में जनरल वाउचर ही सिलेक्ट करेंगे। तो यहां से मैं वाउचर्स में आता हूं और मैं जनरल वाउचर सेलेक्ट कर लूंगा। ये लीजिए, सेलेक्ट कर लिया। अब आपसे बोल रहा है बढ़ा क्या है, Depreciation बढ़ा है, मशीन का प्राइस तो घटा है ना। तो आप सबसे पहले यहां से क्रिएट पे जाइए और आप यहां से Depreciation ऑन मशीन चाहे तो बना लें, नहीं तो सीधे सीधे Depreciation बना लें, ठीक है। Depreciation क्या होता है, आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है। आप यहां से इनडायरेक्ट एक्सपेंस डालें और कंट्रोल ए कर दें। कितना बड़ा था Depreciation, पचास हजार रुपए। ये लीजिए पचास हजार रुपए डाल दिया। किस चीज पे वैल्यू घटी थी कि Depreciation बढ़ा था, मशीन की। तो मैंने यहां से मशीन, फिलहाल मुझे मशीन बनाना पड़ेगा, फिक्स एसेट्स और कंट्रोल ए सेव। ये कंट्रोल ए करके सेव कर देंगे और आपकी ये एंट्री बनकर रेडी हो गई है। ऐसे अगर हम अगली एंट्री की बात करेंगे जिसमें क्या करना है, आपको व्हीकल बेचना है पांच लाख का, लेकिन उसमें पांच हजार रुपये आपका Depreciation कट जाएगा, नहीं पांच हजार रुपये आप खुद ही यूज कर चुके हैं, तो आपको चार लाख पंचानवे हजार रुपये मिलेगा। तो इस बार आपको जाना है रिसिप्ट में, चूंकि आपको फिर भी जो बचा हुआ पैसा वो मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले व्हीकल मैं बना लेता हूँ, vehicle fix assets control and save, कितने का था, पांच लाख का, एंटर प्रेस करूंगा। अब यहाँ पे Depreciation आपको बढ़ाना है तो Depreciation डाल देता हूं मैं, कितना, पांच हजार रुपए, और बाकी का आपको पैसा मिल जाएगा तो कैश, ये लीजिए कंट्रोल एंड सेव। तो ये वाली एंट्री भी आपकी हो गई। अगला है फर्म को नौ हजार रुपए Depreciation मिला है, ये Depreciation हुआ एक्चुअल में कंप्यूटर पे। चलिए ये भी बना लेते हैं। तो ये जनरल पे जाएगी, चूंकि सेल नहीं है ना ही परचेज है, आपस में ही ट्रांजैक्शन हो रहा है आपका। अब यहां से क्या हुआ, Depreciation बढ़ा है तो Depreciation डाल दीजिए नौ हजार रुपए। और किस चीज पे लगा है, कंप्यूटर पे, अगर ना बना हो तो बना लीजिए।
फिक्स एसेट्स और कंट्रोल ए करके सेव करा दिया। तो होप्स आपको समझ आया होगा कि अगर आपको Tally Prime में Depreciation की एंट्रीज को पास करना है तो वो आप कैसे पास करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन पे हिट करिएगा। साथ ही साथ कमेंट में ये लिख के जरूर बताइएगा कि अगला वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं। बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए, कंप्यूटर सीखते रहिए, accounting सीखते रहिए। Bye bye and take care.